असलाम लेकुब नजीन महाई शेफ एसल तानी सोफे कुकिंग शो मीदा सब खेरेत साहूं दा हैं जी को बारन जो वीक असान स्टार्ट केवा हमें टिफरंड बार अचन प्या अइंदा अग्यां पूरो ही ओफ्तो आया इं तमां सुठी रसेपी जेको तहां जी हमेशे फर् सब्सक्राइब को बार इजी खाई सगन अई लॉंच पॉक्सिस में असा हो नंके प्रोवाइट के उठाई घर मेडियों ता वही रसेपी जैन अई गड़ अजवी नंडड़ा आयन मुसा गड़ ट्रे ता सुभाने भी हुंदा परी भी हुंदा तहां अगर पांजा बार म मैंने स्टार्ट किया था किड्स की रैसिपी थी तो बच्चे भी आ रहें इंशाला इस वीक और भी बच्चे आएंगे और डिफर्ट रैसिपी जो आप लोकी फर्माईशों के हिसाब से हम करते जाएंगे बनाता रहोंगा वो रैसिपी जो लॉन्च बॉक्सिस में हम बना मुस्तफा यह मुस्तफा है ठीक है अच्छा मैं बता दो फर्दाना शाकिर हमारी जू रैगूलर कॉलर है उनिके यह नवासे हैं और मैं मैं इस बाते हैं और बनाऊंगा जो रैसिपी बना रहों मिंए रग पीज्ड वर्गर बने ऊपर हम बनाएंगे क्यूंके बच्चों लिए जो हम pizza बनाते हैं डो बनाये उसके बाद ऐसको रह्स्ते जो चोटे पीज़ा बनाए मिहनेत हो तो तो easy way में आप बर्गर बन लें और उस पह मैनी पीज़ा बनाएं लेसे बन बनाइनखे साथ में प्रेश करेंगे दो की जागा मिनी पीजा बर्गर में ठाइंदा सी ठीक है बर्गर बन यूस कना सी पीजा जी डो ठाइंड में टाइम लगे तो यह एडी रेसेपी है कि जिए सुबू जो बार इस्कूल विंदा इन बन एकड़ो गुराय रखी चलो चिकन मेरिनेट करें फ्रिज में पाई उचे चागन द करें बारन के रही सागोता इस्कूल जो को लांच बॉक्स ओंदा या जिया नंडे बारन के घर में शाम जोई ठाइरी सागोता ठीक है हम स्टार्ट करते हैं रेसेपी नोड करते जाएगा सबसे पहले जो हम पिजा बन पर बनाएंगे ठीक है छोटे मिनी पिजा यह देखे श्रमला मिर्च प्यास टमाटर जाएगा चिकन के क्यूब्स जैंगे ठीक है भाजीन में टमाटा बसर श्रमला मिर्च आहने संगड चिकन जाक क्यूब्स बिदा नंडी बूटियूं करें चाहिए जो हिक पाजे करीब हैं ठीक है जब मसाला एं मेरिनेशन वह सब तांगे मेरिनेशन स्टाट भी कहीं था ठीक है और फिर आप लोग से बात भी करते रहेंगे बच्चों से सबसे पहले जे ठीक है यह हमने क्या करना है कि मेरिनेशन करनी जिस सॉस पैन में जिसमें बनाना चाहिए उस ही में आप मेरिनेशन करें ठीक है मेरिनेशन के लिए हमें क्या यह चिकन एक पाव के करीब या डेड़ कप आपने चिकन ले लेना अच्छे पीजा जो छोटे बनेंगे उसके लिए इतनी चिकन है एक पीस में छे चे बोटियां रख सकते हैं यह ज्यादा है छे से आठ बर्गर बन उनके ओपर पीजा बनाऊंगा तो आप अगर कम कॉंटि में बनाना चाहते हैं तो एक बोटी फ्रेस करके आप यह रख दे और एक बोटी चोटी-चोटी क्यूब्स बना लें ठीक है यह option आपको इस तरह बतानों अगर घर में बर्थरे पार्टी भी करते हैं इस तरह के आप पीजा बना के बच्चों को बेज सकते हैं ठीक है इसक सपाइसी करके थोड़ा बनाएंगे एक चाहे का चमच पिशावा धनिया औरATHAN आद्र चाहे चो चमच पिछल भाडा मिर्च आध के चमच पिछल गाड़ा मिर्च सब्सक्राइब हम डाल थे का quarter teaspoon पीठल हाइडर, गरन मसाला पॉटर भी इसमें quarter teaspoon डालेंगे, नमक भी quarter teaspoon थोड़ाओ से जादा, 3 पिंच अंदाजें से टालें बहुत ज़्यादा salt इना, उसी के साथ हम काली मिरच पॉटर भी इसमें डालेंगे quarter teaspoon ठीके, और इसके बाद हमने क्या क्या करना है, इसको करना है mix, ऑद इसको mix करने के बाद कोज वी डोध की सालामलेकूम, वालेकूम inside, स्लीकल की कोने ही, काह करने हैं? इस सरोज बात कर रहे हूं जी सरोज क्या है इस ने आप स्राइ कहसे हैं बिलकुल अन्द रह ठीक ठाग प्रोग्राम देख रही है जी देख रही है अपको बहुत अच्छा प्रोग्राम है आपका तैंक यू आपको पीश कर रहे है जी जिए के चुछ देख रही हूं आपका बहुत अच्छा जा रहा है ठीक है तैंक्यू कुछ कहना चाहेंगी कोई फर्माईश आपकी नहीं फर्माईश आप सब पूरी कार देते हैं ठीक है अपना बहुत सारा खैल रखेगा रेसिपी नोट कीजेगा ठीक है अच्छा इसमें हमने एक खाने का चमच चुकिंग ओईल डाला है और इसको मैं हलकी आँच पे बिटा थोड़ा साइड में जाए हलकी आँच पे इसको पकाने के लिए रख देते हैं और इसको हमने चार से पांच मिनेट इस्टर फ्राइ करके निकाल देना पर यह वैसे बेकिंग में जाएगा ओवन में तो वैसे ही कोख हो जाएगा ठीक है अच्छा अच्छा प्रोजेक्ट थावन में में राइस के नाल रोस चांड का पुल जाएगा ठीक है सच्छल कालूनी जे विजो हम्जा राइल सिटी उते तहां प्लॉड बुक करायो पंजा हजार के नंजी बुकिंग स्राट थी ठीक हाई मावार का थाएगा पंजा हजार का बुकिंग आए महावार किस दह हजार है अच्छा बनाती है बूले ना ममा तो बनाती है ना और बाबा कब बनाते हैं यसी बाबाभी बनाते है ना ना अच्छा क्या की इस हय स्थी बनाते है ہक च्छा होता हुँTr hr दोड़िय क्या में नहीं जोर से वोले आऽ जा इस यbn बनाते है ग। धह नहीं तो हुआ धी आफि माथ शेख्ट हंगा तो मुंवचा ऑचे किन एक निख़एविर देह से मूचांश मैं घूता है एक हो जाया खषा है कि दृता हो मनमा चनल एंग को यह जो अलिए और्सरि delivery में जब्सक्राइब कुछं शुराठाई जाथ मैद कव से अलेमम वो बनाया तो बनाया थे लेकिन रोट गए अच्छा आपने ब्रेट कुड़ा थोट सब्सक्लिज था नहीं है अजया अटक अच्छा एंटा च्छाप्सक्ण डाला था टो अव दुनु जादा थे लेपाध कि अअच्छा बन गया ता इसको आपने मेश करने चिड़ा थाश न यह नई भी है ता सब और जाने प्लिम ना ता सचारोच्ट को अधन अधन अधना कि बाद भी अधनले सी घंटा अधनले कि भीड़ ने का यह श्ता हुआ टाक उसको आप जाना के है अन्मी नम्मी बात डालो अच्छी ते अच्छी तो बना एक प्रगा तो इसको आप बना तो बनाने के बाद देखें अब आपके सामने बेला तो आपके सामने बन गया था ठीक है मेरे भी नरम थे क्योंकि मेरे पास टाइम कम था आप 30 मिनट उसको फ्रिज में रखेंगी दो को तो बहुत अच्छे बनेगे या 15 मिनट फ्रीजर में रखें उससे भी हार्ड हो जाएगा थोड़ा ठीक है अब जेडें केक का बता जादा केक प्ले का बता दीजा सादा केक सादा केक कल में बनाऊंगा पर्साँसुनोष रिघ्ला पवा लेते देज़ा तो इस मेहां से मैथट से मैं आपको पॉण्ट केख स्लाइस वाला बता दूगा से Comic चुक्तना केक बोटियां हमने बना लिए, सिंपल मसाले में कुछ बाहर से जैसे लेके हमने यूज नहीं किया ठीक है यह है, खाला मुझे वो दे दे दे, चीज दे दे, ठीक है चैडर चीज, मौज़रेला चीज दोनों हम यूज करते हैं देकिन जब आप फिजा खाने जाते हैं अ कियाता हैं महार कि मेर किजा वह घया है या slices करते हैं तो टूपना शूँ जाते हैं फ्रेजर में या फ्रेज में पड़ी रहेगी यूज करने के बाद फ्रेज कर दें निकालें आदा घंटा पहले जब आपने यूज करने है ठीक है ये बोटी हमारी हो गए इसको रखते हैं साइड में अब हम क्या करेंगे यूज करें तो बेटा हाथ नहीं लगाईगा आप लोग ठीक है बहुत गरम है ठीक है बेकिंग ट्रे गरम होता है अगर आप ऑवन में रखेंगी वैसे बाहर रहने दिया करें ठीक है इसके बाद ये देखें यह माई पास क्या है ये रिखें बर्गर बन ठीक है ये रद् नहीं होगा पहलेगा नहीं बर्गर बने तो ये इसी पर बन जाएंगी ठीक है ये हो गए ये करने के बाद ठीक है इसको में रखता हूं चूले पर क्योंकि कटिंग करके वेजटेबल्स अमने इसके लगानी अब फोड़ा साइड मोझा है ठीक है ये हमारे हो गए अब कुछ बना रहा है रोग तो कूछ आप इसके क्यूप बना ले ठीक है इसतरह इससनु चार में ठीक है चार इंश बना लेते हैं और बाकी हम किया करेंगे कुप बना लेंगे दो तीन तरीकर से आप को बता देता हूं कि हमने इसको केस स Dion आप इधर आजाओ, आप बहुत प्रेम से बाहर जा रहें, आप इधर ही आजाएं, ठीक है, बिटो बिटो, ठीक है, अब हमने क्या करना है, इस तरह छोटे small cubes cutting करने, ठीक है, बहुत small नहीं होने चाहिए, chop नहीं करें, cubes बना दें, ठीक है, इस तरह इसको आप cutting करें, इसी त इस तरह ओनियन के भी आपने कर देने, ठीक है, बसर भी ही नहीं तरीके साथ, इसको हाथ नहीं लगाईगा, बहुत गरमें, बेटा, पीछे हो जाओ, ठीक है, अच्छा, आप सौंग कह रही थी, सौंग सौनाने वाली थी, आप सौंग सौना हैं, जब तक मैं cutting करता हूं, क कायल हो गया दिल बेचारा, सुबा सभी रह चांदने वाले, आगे दस है पीछे बारा, मुझको अपना चांद बना ले, चम का दे किसमत का तरा, एक बार से दिल लहीं बरता मुड़के देख मुझे दोबारा, टंटरा टंटरा चलती है क्या नो से बारा चलें बहुत मज़ी का, बहुत अच्छा सौंग, जी, अच्छा अब स्लाइस, ठीक है, टमाटर के भी स्लाइस बनाएंगे, इस तरह बारीक, चार स्लाइस बना देते हैं, ठीक है, डिफरेंड उसमें अपने करना है, चार हमने स्लाइस दे लिए, और बाकी के इसी तरह क्य क्यूबस लेकिन टमाटर के जब हम क्यूबस करेंगे, तो उसके साइट हम निकाल देंगे, ठीक है, साइड हमने यूज करने, सेंटर का जो पीस होता है वो यूज नहीं किया जाता, ठीक है, वो पानी छोड़ता है, तो इस तरह की जो चीजे होती है, हम बनाते हैं, तो इस यह हो गया, क्योब्स, स्कूल के लिए भैतरीन, बहार से हम पीजा लेके बेकरी पे मिलते हैं, चोटे चोटे वह भी 50-60 रुपे का मिलता है, अगर आप घर में बनाएं तो आपको यह सस्ते पढ़ते हैं, प्राइज इसले बना बता रहा होता हूं कि आप अपने घर में खु अच्छा हाला है इंता जा, आप टीका है, जी कुछ चैन चाहिए दो, इसले बिर्यानी थाइं सिखा रही लो, अधी बिर्यानी तब हाने बट्रे तफा थाई या, हाने अग्यों हफतो ता रिसीजो, अग्यों हफते का कल्चर वीक स्टार्ट ये पर उनमें बिर्यानी, सि अधी पुलाओ ठांडो, ठीका, अग्यों हफते ही डिसीजो, ठीका दी, इने इस इका ग्यों हए इस इका ग्यों हए तो इस अधी आप टीका, अच्छा, हालो, सिखा, चैन तो अधी बटाई तो चना, ठीका, थैंक्यों, कॉलर के यह आपने जो सॉंग आया ना, बहुत अ अधी शॉर्ट ब्रेक, ठीका, हिक एक खायन जो चमचो, अगर हिकड़ो ठायवा पर तडे भी इने सापसा ही रख जो, ठीका, हे अच्छ ठान प्या, अगर फैमिली में भी ताम पंजेला भी यह पीजा ठाया जरूरी ना, बारण जला, पंजेला भी ठायन चाहे हो, तो यह ही ठाया सको होता, ठीका, अपने लिए भी बनाना चाहे है, तो इसी तरह बना सकती है, छोटे मिनी पीजे, और डो के साथ अगर बनाएंगे, तो डो भी सेम इसी कॉंटिटी में होगी, ठीक और एक शिमला में चाहे, अथा जे प्रोग्राम ला तावन कई हो आए, साहल बिल्डर एंड डेवलोप्मेंट, इना जो लोग अजीम शान प्रोजेक्ट आए, जेको, सिंजे जे मशूर शेह लारकाने में आए, ठीका, अहे ते, मेन, मेन राइस किनाल चांड का पुल ते, रोड चांड का पुल जेको आए, होते, ठीका, सचल कालूनी जे भरसा, ताहा होते वनी, हमजा रोयल सिटी लारकाने में ताहा वनी, पांजी बुकिंग कराए सगो था, पंजा हजार का बुकिंग स्टार्ट थी ठीका, ड़ हजार महावार केसता है, हिक सो वी गस, बसो गस बसो चाली गस, आहीं 400 गस जब लार टाइन, ठीका, हमजा रोयल सिटी लारकाने में, यह देखें, इस तरह चिकन के पीसिस रख लें, ठीक है, यह मैंने थोड़े बड़े साइज में भी बताए आपको, इस तरह 4-4-6-6 पीसिस और, वेजिटेबल्स आपने इस तरह क्यू वह मौन, बिसफर्व आपका, हमके बाती है, और कॉन है, जिस सबल्डा साइझ, फर्जान लारे बigon करने तो ओनाती है, इस यह गोकूं ऑनके बनाती है, और ख़र्व बनाती है, chef प्रवगद एक के लिए थे बाढ़े मनां भी बनाती है, अगर और को वे बार के अगए घ कर दो भो कि बना लेते हैंzufu खरक प्रॉस अच्छा होता है और बाबा करते हैं कभी क्यूंध शुक्य अपबबा इतर आजा अप क्यों परीशान हो रहे हैं पर यह जांता इंगा चौन मॅत अच्छे मерм मा नहीं है नानी की खानवास में सबस्क्राइब आ में आणने मंमा लगाइस देले तारीफर करना ममर की टारीफ करना कि बैलिए जो पूछल ना कि तारीफ करना अच्छा ममा अच्छा बस्ते अब आप अब बताएं कि घर में कौन अच्छा बनाता काना ममा कैसा नानी का खना कैसा होता या लगं या Ukrainian Forके लोब ऑवे Kern का टमव एंद नानी के साथ यह कि अजसे तो नहीं समने केमरा में चेले में क्य क्या बोलए अपने मैं कह हुआ क्या हुआ कि नानी साथ है कि इस वजया अथा नानी का छुटadt आप इदर आचाए यहाँ हो आप दोनों लड़ेत ना हिस नहींब एससा है उंका जाद अच्छा होते नाज़ा होसा नाने का तंकार पेंचेकर अमा पिटाहिं जाएं कि मैं और सिर्टर्स बनाती अच्छा आ ज्छा सबाइन का चाहिं वहां उन्हां टकाशा और हाब् Honestly D माईक बताएंगा जाएंगा। कैसे कैसे इनको दें माईक्स यह बताएंगा, बताएंगा कैसे बनाती है कि पहले तो चीजक्ट को बाघ देती है। अब आप लोग को देती है। मज़िका होता है अच्छा यह देखें चीज मॉजरेला चीज आप बिटा इदर आजाए आप फ्रेम से मुझे लगता है बाहर हो रहे हो अब मैं सब्सक्राइब आपने डालनी है ठीक है मॉजरेला चीज नीचे ना गिरें अच्छी तरह इसके उपर सेट करें अच्छा अगर स्पाइसी करना पर आखिर में अपने अपने कुटीवी लाल मिरज डाल दे एक है अगर थोड़ा थोड़ा श्पाइसी करना चाहिए बारन जिला टाहा जिला कुटेल गाडा मिरज ने लाल मिरज जाएगी जाया है इससे बेतर है जो नीचे गिर रही है वो आपने उठा के पिजा इसके अ तो इसको छोड़े ना क्यूंकि जल जाएगी ताया हो जाएगी वैसे इसके अंदर तो यह फॉरन मेल्ट हो जाती है इस तर आपने पहला के डानी फुद ही फैलती जाएगी और बनाते हैं अच्छा आप कह रहे थे आपको सिंधी में क्या काउंटिंग आती है तर बताए मुझे सब सुनेंगे सामने कैमरे में देख के हेड बाव भाव अब मैं आप सबको कान में बोल रहें आप कुछ नहीं इसने आप से कॉस्चन भी करता हम खामौश हो जाते क्यों वैस्दा आप सब से ज़्यादर्दी हो मुझे पत्ता है ठीक है यह हमारा हो गया बेगिंग में पिर इसारा हो गाया इस पर प्रीकिंग में आट आट मिनट पर फिरीटी और 15 मिनट पहले अब हमें चीज को मेल्ट करना और वेजटेबिल थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी इसके बाद हमारा यह बिलकुल बेबी पिजा तयार हो जाएगा मिनी पिजा जो बर्गर का है यह हो गया अब हम आएंगे सेकिंड रेसिपी पे हम्हारी क्य बार से अब हमकर है सेकंड रेसिपी हमारी है चिकन नगेट्स आप लोग नगेट्स शॉख से आपढमे बनाते है यह बाहर से लेते हैं कौन बनाता है गत्षी अगलने एल्म के देते हैं घर में निवाइख करके देते हैं माइक मेरें ना म्यग किस कर आते हैं जिसले सब्सक्रायि है भाहर से लेकर बहुत करनेाों नियों शरह खड़ा है जार स्लाइस बड़ा है wil बचाएं पो इसको कर लेना इसको आपने तो कर लेना इसमें थोड़ी दिर चोड़ा पहले नरम धीड़ा, जोड़ देना, तो ने फिल दूद्स लेखा गए, उसके बाद आपने क्या और आपने दें कटर्चिक आपने अपने क्ला कर लेका तो किस इसलिए पहले से हमने पिस्वा दिये चिकन को बिल्कुल बारीक, कीमे को. सब्सकopia काम कई में 25 मिलें चाहिए इतना बारीक होना चाहिए इस तरह की चंगी तरह कि में शीक्राई बीचिया और कीमी टेइन में हटी अचीप होता ही टा चिछयू देखें इस तरह का इसका texture होना चाहिए ठीक है इसमें हम मिलाएंगे breads उसके बाद इसमें क्या क्या जाएगा लहसन का powder ठीक है गार्लिक पॉडर लहसन का powder काली मिरज पॉडर salt जाएगा ठीक है बस यह चीज़े जाएगे और थोड़ी सी पिसी भी लाल मिरज फोर टेस्ट जालेंगे बाकी और कुछ नहीं जाएगा और इसके लाबा सॉया सॉस और bread crumbs जो हम coating में इसमें यूज करेंगे ठीक है और सॉया सॉस जाएगा ठीक है इसको फिर हम डिप करेंग अच्छा इसको देखते भी रहेगा चीज जब हमारी मैल्ट होना शुरू हो जाएगी तो इसका color खुदी चेंज होना शुरू हो जाएगा चीज अलची तरह मैल्ट होगी क्योंगा मॉजरेला इसके पर खुदी फेल जाएगी और वह खुदी सॉफ्ट हो जाएगे उसके आपने निकालना है ठीक है अब क्या करते है चिकन का कीमा डाल देंगे इसके अंदर चिकन का कीमा है तकरबन 400 ग्राम ठीक है 400 ग्राम कीमा हमने लिया इसमें डालेंगे PCV लालमरज विल्कुल 1.5 टीस्पून से कम पोर फ्लेवर आएगा ठीक है आधा चाय का चमज कुट्टी पॉड़ या PCV कली मेरज लेशन का पॉड़र एक चाय का चमज गार्लिक पोडर आखिक है और उसके साथ हमने इसमें डालना है मस्टर्ड़ बच्चों पालिये और इस तरह आपश Wash देखे 뉴스 जाहें आदेने, इसको अच्छी तरह mix करें लेकिन इसको आपने fridge में या freezer में रखना है ठीक है freezer में रखेंगी तो एक घंटा आधर घंटा इसको रखें ताकि या hard हो जाएगा थोड़ा उसके बाद इसके अपने balls बनाने या कोई भी आपने शेप दे देना ठीकी ये देखें अच्छी तरह mix up होना चाहिए इसका better अच्छी तरह आपने मिक्स करने हैं। एक गोश्ट में बिलकुल रेशा नहीं होना चाहिए चर्बी नहीं बिलकुल साफ होना चाहिए। पर नगेट सूटने हैं। इस तरह हाथ से बीटकरते जाएं और इसपर घुमाते जाएं। तेखा है वुदा है तुझा है तो चंगी तरह आनके मेंक्स कना दो तॉ कहें ऊच्छी तरह आपने इसको mix करना जो कि यह हो गया इसको फिर आपने फर्ज में रख rum ठीका डिए फरेज में रखेंगे तो एक से ऑपने आदर घंता रख देना है वाद रखने से क्या होगा िए सर्थ के बाद बाद आप कीला करके यह खुलिंग करके आपने नगेट्स बना देने ठीक है और इसको कोई भी आप शेप दें राउंड में दें स्क्वार में दें शेप देने के बाद आपने इसके हम बैटर बनाएंगे उसमें आप टिप करेंगे इसको हम रख देते हैं प्रेजर में में रख रहा हूं ताकि जितना मेरे पास टाइम है तक ही में सट हो जाए ठीक है यह बिल्कुल अब मेल्ट होना शुरू हो गया है यह मेल्ट होगा थोड़ी तर इसमें लगेगी फोड़ा साम इसको ठाते हैं इंचे की तरफ आ रहा है ट्रे और फिर उपर देके इसको आपने कलर देना ठीक है चीज आप ज्यादा भी डाल स मॉफिन्स चॉकलेट मॉफिन्स ठीक है आज यह फर्जाना शाकर देखती है मुझे हमेशा रैसेपी सेंड भी करती है लेकिन आज वो बच्चों के साथ ही तो बना के भी लाई है यह देखे है कापकेक्स है जबरदस वही कपकेक्स जो मैंने कल आपको बनाना सिखायते ठी और लाई है यह दूण सेंड करते हैं जैसे मैं बनाता हुं रात को यह दूसरे दिन यह दूसरे बनाते हैं यह था है को अइस इसरी दूरा बनाती है आप फ लिचार अप सबाएक्स काफी बी जाते हैं इनको एर टाइट आप बॉक्स में रख दें या जो ब्राउन कलर का शॉपर होता है जैसे वो आटे की मिलती है थेलियां होती है इस तरह के शॉपर्स भी मिलते है उसमें लपेट के रख दें तो यह काफी दिन तक चल जाते हैं एक हफते तक भी आप इसको यूज कर सकते हैं जब हमारा पिज़ा हो जाए तयार खाला मुझे मैदा आप तो निकाल दे मैदा आपने निकालाई निया है मैदे का बैटर बनाएंगे उसके बाद हमने अंडे बीट करने है सेकंड ब्रेक इन दोना हने ठीका अंडे का बैटर बनाएंगे और रहना मैदे का बैटर बनाए करेंगे अंडे पीट करेंगे पर उसके बाद हमने उसके बना के और दीफ्राय करके निकाल लेना ठीक है यह रेसिपी तो मैंने कल बनाई थी वही वाली यह और उसके साथ पिज़ा को देखते हैं ठीक है अब मुझे मैदा निकाल दें अब क्या के रहे थे आप बताएं क्या पुछ इन से नहीं आप मुझे बताएं आप बिल्कुल कुछ भी नी पोयम पोयम बताएं श्कुल में पोयम तो पढ़ते होंगे ना बताएं जोर से सामने देखे है चारो कोई भी ट्विंकल ट्विंकल ही बता दू ट्विंकल ट्यूइब लूदली त्विंकल ट्विंकल ट्विंकल लेटलेस्टा आवा अवा इन ड्रूरर अफ कबस्टा हो थो आएं like a diamond little star twinkle twinkle little star how I wonder what you are aapka buzzer what so high like a diamond little star oops sorry अच्छा ब्रेक जो ताम थी पर काठे ना जो इस पर लग गया कोई बात ही कि अच्छा जो अच्छा जो तो कि अच्छा जो वेलकम पर नाजीम बेकते होने का पहरी ताहें सामू नगेट जीके मां ठाया मसालों जो ठाया रख्यों जो को बैटर रहे चिकन जो वह मां रखी चड़ और अंडाहिन में विजंदा आशी एक जो बेट कंदाहसी इन मैद है थाहा है मैदा या आए ना आपको अछाअ लगए वह लेंगे और ब्रेट करेंगे ऑसके साथ अंडे बीट करूंगे पिर अंडे हम इसमें डालेंगे ठीक है आज जो पताओंगा किस ता बनेगा और उसके साथ हम चिकन बर्गर बनाएंगे उसके जो पेटी होते हैं चिकन बर्गर के वो बनाएंगे ठीक है सुभाने देशी चिकन बर्गर आए हुण सब्सक्राइब पराथा रॉल लाइं कॉल बीटूता स्लाम लेकूम Assalamualaikum पुचिक्ता में और नाइसा और इसमादो साथ पूचिक्ता है जो ब्रेट के लिए डाला था? ढर रहता जी किस ब्रेट के ऐसे बता देगी यह बता दिया कश है अछा पर उपसे गाहाँ है आप याहाँ यह ना रहा यह ने जो डड़ा इसाइब आप कॉन सोंग सिन reck है क्यों मुन्स ठाइक हां इस एंध्र एंगज कों सी बासमें लकातो सिक्वार नहिंग और 3 class ड़ास में अच्छा क्लास में यह अप्र पिंजिए नंगर आथा इंग है यह जाई और प्लबाइकल मेरे बेटे की तरह अच्छा आप कॉनसी क्लास में 25 2 लास तूमें आपकी क्या पॉजीशन आती है पढ़ाई में किसे हैं ये तो ममा बनाई बताएंगी हमें बाबा बताएंगें सब देख रहे हैं अच्छा कितना अरे हां इनकी तो पॉजीशन आती है फेस्बुक पे देखा है मैंने हां बड़े माशाला सबसे अदा इनकी पॉजीशन बहुत अच्छी आती है बहुत अच्छे मार्क्स होते है मैं अभी भी अपने फर्स पॉजीशन ली थी मैं देखा था फेस्बुक पे इनकी फैमिली एड़े मेरे पास तो इस और आप कॉंसी क्लास में है ये क्लास थ्री में है आप क्या है पढ़ाई में कैसी प्रोग्रस है प्रोग्रस को अठीसे क्बमि आफे की तरह में अच्छा को मितरान कि से आता है खौमी तरह निए को मितराना को आता है ना प्रेश अप्रोग्रस के अचलिक आए अपटरबह में होता है आच मैं आप berséक्विह भकत ह automation किसे आता है अधा चलो अच्छा कॉल लेते हैं पहले हलो अस्लाम लेकूम इसलाम फैसल सब पीज आप रिपीट कर दो कि आपने क्या क्या डाला है यह उसमें खुदब्बला करें यह जो बना रहे हैं इसमें जी मैं रिपीट कराता हूं टी-वी कि तब जाएं ठीक है चलें आप टीवी की तब जाएं तो मैं रिपीट कराता हूँ 400-500 ग्राम अपने चिकन लेना है ठीक है बॉनलेस चिकन लेना है और उसको आपने क्या करना है चिकन चैकन को आपने बिल्कुल प्रॉसेसर में चलाके एक तो मचीन में चलवाते बबाद धुषा办 घर में chopper होता है, chopper में grinder में आप चला दे उसको अच्छी तरह बिल्कुल पीसना है ताके उसके बिल्कुल कीमा हो जाए ठीक है उसके बाद 4 अदद slice लेने, आपने 4 अदद slice लेने, यह पे 2 अदद अंडे हम डालने बीट करेंगे चार अदद आपने slice लेने, बेटा थोड़ा से side पो जाए, उसको आपने एक cup बल्के 5 slice लेने, एक cup दूद के साथ उसको छोटे-छोटे pieces करके, आपने slices को डालके, dip करके, 10-15 minutes, 20 minutes छोड़ दें, उसके बाद अच्छी तरह उसमें मसल दें, ताके वो बिल्कुल नरम हो जाए ठीके, creamy texture में आजाएगा, दूद ज्यादा ना हो, एक cup से, ठीके, दूद एक cup से ज्यादा ना हो, उसके बाद आपने क्या करना है, वो कीमे में मिला देना है, कीमे में मिलाने के बाद आपने क्या करना है, उसमें लहसन का powder डालना है, गार्लिक पॉर्डर, ईजीली हल जग बहुत जयते spicy नहीं करना है ठीक है और उसके बाद आपने salt for taste डालना है soya sauce अगर डालना चाहे तो एक खाने का चमज डालें मैंने soya sauce नहीं डाला था ना mustard powder ना mustard powder मैंने इसमें डाला था एक चाय का चमज या mustard paste अप्शमाइ ओपने के अपने क्या करना है उसको 30äg मिनट आपने अपने फूरे अपने क्या करना है या फिरये प्रीज में रख देया है या 30 मिनटे फ्रेजर में रखें, या फिर 1-5 गंड़ा फ्रेज में रखें, फ्रेज में रखने से क्या होगा, कि आपके जो डो है, वो नरम जो थी, वो सेट हो जाएगी, यह देखें, यह हमारे हो गए, अच्छा ओवन को जब हम बंद करते हैं, तो उसका दोर जो है, फॉर यह हमारे हो गए तयार, अब आप लोग थोड़ा साइड मोजें, तो मैं चूले के थोड़ा काम करूँगा, तो यहां पर हीट ना लगया आप लोगो, ठीक है, ओल हम करते हैं करम, अच्छा मैं पास टाइम थोड़ा कम है, तो नगेट्स मैं कोशिश करूँगा, कि मैं आदर घंटा रखना है, या तो फिर आपने फ्रेज में रखना है, ठीक है, यह अभी थोड़ा नरम है, लेकिन कोशिश करते हैं कि दो तीन मैं आपको बनाना सिखा हूँ, यह हमने गरम करना है, ओल, कुकिंग ओल, यह डीप फ्राइ होते हैं, ठीक है, ब्रेड करम आप मार लेसन का पॉडर, हाफ टीस्पून और क्वाटर टीस्पून सॉल डाल के इसमें थोड़ा सा मिक्स करेंगे, इस से क्या होगा, फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इसके अंदर, ठीक है, अगर लेसन का पॉडर नहीं मिलता तो फिर ना डालें, वैसे कोशिश करें कि लेसन इसको हाथ नहीं लगाएगा बहुत गरम है, ठीक है, ओल हमारा गरम हो रहा है, ओल जब गरम होगा, हम क्या करते हैं, जब तक पिजा के जो हमने बनाए है, छोटे मेनी पीजा वो निकाल देख है, ठीक है, यह कटीटा आएगा, यह दिखें, इस तरह आपने, अब खाने अ अब त्रे गरम है, तो इसे मैं हटा दूँ किजी में आपको प्लेटर मापर लगता, थोड़ा साइड में जा, इस बहुत गरम होता है, बहुत एतियात से उठाय करें, इसका जो ट्रे होता है, ठीक है, यह देखें, यह हमारे मेनी पिजा, यह हमारे इनकों फरजाने शाकि इस तरह उठाना है, ठीक है, गीले हाथ पर ही बनेगा, यह देखें, इसका आपने कोई भी शेप देना है, स्क्वेर में करते हैं, राउंड में करते हैं, अब टूई हो, ठीक है, यह हो किया, इस तरह ऑईल भी हमारे गरम हो रहा है, इसमें जरूर खालाने पानी डाला अब उचल रहा है, बड़ा तंग करती हैं आप मुझे, इसको हमने डालना मैदे में, फस्ट मैदे में डाल के इसको रोल करना है, ठीक है, मैदे में डाल के हमने रोल किया, इसके बाद स्पून रखते हैं, इसलिए मैं थोड़ा इत्याद से कर रहा हूँ, इसलिए कह रहा ह अब अंडे में किया, अंडे में इस्पून से पल टा देज़ा, हात में आओ तो टूट जाएगा, उसके बाद हमने क्या करना profit, इसको उठा के, ब्रेद करम में डालने है, फोर्क ले लें, यह देखे ब्रेद रॉक से करें, सेट रह गई फोक से करें इसमें ठीक है यह मैं फिर बता रहा हूँ प्रोसेस इसका जो है यह फ्रिज के बगए नहीं होता आपने इसको टाइम देना है उसके बाद आपने क्या करना है इसको फ्राय करना है लेकिन जब हमारे फ्रिज में यह हार्ड हो चुका होगा थोड़ा इसके बाद यह आप अराम से बना सकते हैं ठीक है इस तरह आपने करना है यह हाथ गीले करते रहें मैं तीन चार जितना में पस टाहिम होगा है बनाना सिखा रहा हूं बाकी दो मैंने आपको बता दी इसकी किस तरह मिक्स्चर है नगेट का किस तरह बनता ही यह आपने इसी कि वर हम नाने कीम फ्लेम पह जिया खार ने हिसब में करना इसको के अंड की आप इन रूर ञुप से रहें का यह अब पर हम बुढ़ से रहा है यह उद्हून इनके फ्रेज में फ्रेजर में रखी कर जो जी अच्छा आज जी प्रोग्राम में जी को सांसा कर तावन कई हुआ है साहिल बिल्डर एंड डेवलपर इनन जो एक अजीम शान प्रोजेक्ट है जेको मशूर शेहर सिंदी जे लाड़कने में आए ठीक है में राइस केनाल रोट चांट का पुल जे को है सचल कॉलनी जे वेजो ठीक है लोकेशन जे का है नंजी उते जी आए हमजा राइल सुटी जे में बुकिंग कराई लाए ताहां 15,000 का बुकिंग स्टार्ट थे थी आए महावार के सचे का हैं जी 10,000 रुपया है 600 वी गज बसो चाली आई 400 गज्जा रहाईशी प्लाड़ सुटे मिली विंदा थाहां के आए हुने जी डिटेल लाय ताहां होता है साइट ते वनी इसी सागो था ठीक है तमाम बहत्रीन लोकेशन थे आए हमजा राइल सुट इसको मैदे में डालने के बाद और यह जो मैं फ्राय करता जा रहा हूं मीडियम फ्लेम पर कर रहा हूं ताक ही जले ना ठीक है बहुत इत्याद से क्योंकि यह सॉफ्ट है यह एक बन गया यह हमने निकाल दिया दूसरा आपने फ्रेस करने अब मम्मा को बोलना आपने यह वाले नगेट बनाने ठीक है मार्केट से नहीं लेने यह वाले बना के आपको ट्राय करें पर मुझे बताएं नानी को कहीगा वो बताएंगी कैसे बने और नानी मुझे लगता जाकर बनाएंगी आज तो लाइव देख भी लिए वाले रड़ी बनाएंगी ठीक है यह नगेट का शेप आप मैं दुबारा बता दूंके जब आपकी जो इसका मिक्स्चर हमने बेटर बनाय यह आप इसको द्रेस देंगे और यह फरीज में रखखा होगा ठीकि इसके बाद यहाथ से सेत होगे इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि हाथ से यह तूटे ना है अधर टाइम उद्धाय जो अधर साथ सूली ते लटके लाजिए यह अस्तेह से इसको डालते जाए ठीक है हाथ के ले करते हैं अधर बस अधर कपर नतीप है मौसा मेडवा लगे तो ठीक है कल भी देखिएगा कलगी बड़ी अच्छी रेसिपीज यह दुबारा मेदे मेदे में आपने जरूर लहसन का पॉर्टर काली मिरज मिलाना चाहें तो मिला सकते ठीक है लिए बच्चों के इसाब से हैं ज्यादा को अधिए पुग है पॉर्ट जाएगा ना तो आप है निकालके इसको इसको इश्कों ग्रेज दे सकते हैं और इसको आप गाल नगड की शिर्को बाधन करके कश करना रूद पर पार गांगे कि यह करते हैं यह को भुन में जर्च करना फिक प्राइब दिखां पर नहिं कि मैं आपके बना चाह्यखतू है बोर आप बहुत है जो कहां पर वन यह चार मेंने बनाएं, एक पुटीन यह बच्चे खाएंगे और एक मैं खाऊंगा, ठीके ना? ठीके सुबर 11 बच के 5 मिन पर रिपीट चलेगा और कोकिंग वी शेफसे मेरा पेज वाई रेसेपी अपलोड हो जाएगी, ठीके आप वहाँ पर देख सकते हैं और उसके लावा वीडियो देखने के लिए आप सर्च करें, कोकिंग विद फैसल, Synth TV, HD, YouTube पे सारे प्रोग्राम सब को मिल जाएगे, ठीके, कोकिंग विद फैसल, Synth TV, HD, YouTube पे मेरे सारी प्रीवेस कल तक की वीडियो आपको मिल जाएगी, यह देखे हैं मेडियम फ्लेम पे अपने फ्राय करने के वहाइदा तेज पे भी ना अच्काईड़ आओ क्योंकिश्च को फ्रोजन जब आप इसको फ्रेज करने निकालने के बाद आपने क्या करना है यह हो गया उसको फिर आपने थोड़ी दर बाहर रेस्ट पर छोड़ देना 10-20 मिनट बाद आपने इसको फ्राय कर देना ठीक हमारे कम बनाएं टाइम की वज़ा से और इसको कौन सा अच्छा लगता है कैचप लेन यह स्पाइसी ठीक है यह हमारे नगेट्स कम है लेकिन अब जरूर बनाएं गा ताइम की वज़ा से ठीक है जबरदस यह है रेसिपी इसको जरूर ट्राय कीजेगा और इंशाला कल का प्रोग्राम देखीगा बच्चे होंगे कल की भी बच्चों के हसाब से पर्सों भी बच्चे हैं बच्चों के अच्छा हफते के दिनों के नाम बताना चाहरे थे अब टाइम ना है ना साथ हां बता दे जल्दी जल्दी चंचर आचर सुमर अंगारो अर्भा खमीश जुम्म गर्ड वेरी गुड अब आपको सिंधी में ठीक है आपको सिंधी भी सिखाएंगे बहुत अच्छी बोलने ठीक है अपना बहुत सा ख्याल रखीगा बच्चों के साथ बहुत मज़ा आता है इस तरह के प्रोग्राम करने इंशाला करते रहेंगे दुबारा आप अपने बच्चों को भेज सकते हैं दो चार महीने आपको जोग अला आपिस झाल झाल